हिमालय कुंभ। अब आप सोच रहे होंगे कि हिमालय में कुंभ कैसे आ गया। जय हिंद, जय केदार बाबा लोग। मेरा नाम अभिजीत जमलोकी है, मैं केदारनाथ से हूँ और आप लोग मुझे केदारवासी के नाम से जानते हैं। स्वागत है आप सभी का केदारवासी के व्लॉग्स के एक नए एपिसोड में। आज हम बात करेंगे हिमालय कुंभ की। श्री नंदा राजजात यात्रा, जिसे हिमालयन कुंभ कहा जाता है। समुद्र मंथन के दौरान अमृत की कुछ बूंदें पृथ्वी पर जा गिरी और इन्हीं सब जगहों पे कुंभ मेले का आयोजन तब से चला आ रहा है। ये चार जगह थी हरिद्वार, नासिक, उज्जैन और प्रयागराज। कुंभ मेले में स्नान का हिंदू धर्म में खासा महत्व बताया गया है और इसी कुंभ मेले में स्नान के समान पुण्य की प्राप्ति आपको हिमालयन कुंभ श्री नंदा राजजात यात्रा में भी मिलती है। श्री नंदा राजजात यात्रा Asia की सबसे बड़ी पदयात्रा है, जो कि 21 दिनों के सफर में जो भी यात्री यात्रा पे आते हैं वो 280 किलोमीटर की दूरी लगभग तय करते हैं। यह यात्रा विश्व प्रसिद्ध रूपकुंड ट्रैक के मार्ग पर ही होती है। पर खास बात यह है बाबा लोग कि रूपकुंड ट्रैक का जो ट्रैक का मार्ग है वो इस यात्रा का बस एक छोटा सा हिस्सा है। पूरे उत्तराखंड की कुलदेवी नंदा देवी का यह मार्ग उनके मायके से ससुराल जाने का मार्ग हुआ करता था। इसीलिए रूपकुंड के ऊपर पे जो जूरा गली जगह है वो भी नंदा देवी के नाम पर ही रखा गया। जूरा नंदा देवी को गढ़वाली में बोला जाता है और जूरा की गली से आप समझ सकते हैं कि नंदा देवी जिस गली से गुजरती थी वही गली वो आज है। जूरा गली से सामने त्रिशूल पर्वत जो कि भगवान शिव का स्वयं अवतार है और इधर पे नंदा घुंघटी जो कि माता नंदा की अवतार है, ये दोनों पहाड़ सामने दिखते हैं। नंदा देवी राजजात यात्रा हर 12 वर्ष में कुंभ मेले की ही भांति होती है। दंत कथाओं के अनुसार हर 12 वर्ष में मां नंदा अपने ससुराल से मायके आती हैं और यहाँ पर अपने परिवारजनों से मिलती हैं। उत्तराखंड के सारे देवी देवता माता नंदा से मिलने आते हैं और उनका आशीर्वाद लेते हैं। फिर 3 हफ्ते तक भ्रमण, गांव दर गांव भ्रमण करती हैं मां नंदा की डोली। हर गांव में जाकर अपने भक्तों को आशीर्वाद देती हैं और अंत में 3 हफ्तों बाद उसी मार्ग से रूपकुंड के ऊपर जुनार गली और फिर होमकुंड पहुंच के यात्रा की समाप्ति होती है। अब इसमें एक रोचक बात है, इस यात्रा की अगुवाई कोई इंसान नहीं करता अपितु एक जानवर करता है, चौसिंगिया खाडू। ये गढ़वाली नाम है जो कि यूज होता है चार सिंग वाले बकरे के लिए और ये चौसिंगिया खाडू आता है कांसवा के राजकुंवरों के गांव से। श्री नंदा राजजात यात्रा कर्णप्रयाग के समीप नौटी गांव से शुरू होती है और जिस दिन इस यात्रा का शुभारंभ होता है उस दिन कांसवा गांव के कुंवर और नौटी के नौटियाल इस यात्रा में पूजा अर्चना करके इस यात्रा का शुभारंभ करते हैं। मान्यता के अनुसार जब मां नंदा अपने मायके से ससुराल जा रही थी तो वो बहुत रोई थी और आज भी जब भी श्री नंदा राजजात यात्रा होती है उस समय पर भयानक बारिश होती है। ऐसे लगता है मानो देवी नंदा स्वयं रो रही है। इस यात्रा का आखिरी पड़ाव वैसे तो होमकुंड है, बट इस यात्रा का आखिरी गांव वाण गांव है। चमोली जिले में एक दूरस्थ गांव है वाण, वो आखिरी गांव है। वहां पर लाटू देवता का मंदिर है। लाटू देवता जो कि नारायण के अवतार माने जाते हैं और मां नंदा के धर्म भाई भी हैं। तो मां नंदा अपने भाई लाटू देवता से मिलके आगे कैलाश की ओर प्रस्थान करती है। लाटू देवता और मां भगवती के बीच का एक किस्सा बड़ा ही रोचक है। एक बार जब मां भगवती या मां नंदा जब मायके से कैलाश जा रही थी नंदी और बाकी शिवगणों के साथ, तो वहां पर लाटू देवता पे वो रुकी नहीं और वो आगे निकल गई। आगे निकलते निकलते जब वो नीलगंगा नदी पर पहुंची तो नीलगंगा नदी उफान पर चढ़ गई। वैसे तो नीलगंगा नदी बड़ी ही शांत नदी है, पर उस दिन उफान पे थी।
तो सबने पूछा कि ये क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया। तो किसी गांव वाले ने बोला कि आपने लाटू देवता के पास जाके उनसे प्रार्थना की कि हमें इस रास्ते पे जाने दीजिए। तो सबने बोला कि नहीं। तो माँ नंदा ने नंदी को भेजा कि जाओ भाई लाटू देवता को बुला के आओ। नंदी महाराज गए, लाटू देवता से कहा कि हे प्रभु, माँ नंदा आपको बुला रही हैं। अब लाटू देवता तो उस पूरे एरिया के स्वामी हैं। लाटू देवता माँ नंदा की परीक्षा भी ले रहे थे क्योंकि वो स्वयं नारायण थे। अब ये तो भगवानों की लीला है, देखिए कोई किसकी परीक्षा कब ले ले। ऐसे माता सती ने श्री राम की भी परीक्षा ली थी। नंदी को लाटू देवता ने बोल दिया कि आप माता को लेकर ही आओ। तो नंदी जब वापस गए तो माता ने उस नदी को पार करने की कोशिश तो की, पर वो इतनी उफान में थी कि वो पार ही नहीं हो रही थी। तो माता को वहां पर थोड़ा सा एहसास हुआ कि मुझे लाटू देवता के दर्शन करने चाहिए थे। माता वापस गई, लाटू देवता से क्षमा मांगी कि हे भ्राता, मुझे क्षमा कर दीजिए, मैं आपसे मिले बगैर यहाँ से चले गई। तो भाई बहन का ये पवित्र रिश्ता है। उसके बाद से कहते हैं कि लाटू देवता हमेशा माँ नंदा को मायके से ससुराल छोड़ने जाते हैं उसी रूट पे। जब उसके पश्चात लाटू देवता माँ नंदा के साथ उसी रास्ते पर गए, नीलगंगा में पहुंचे, तो लाटू देवता ने नीलगंगा को दो हिस्सों में फाड़ दिया था और वहां पर एकदम फूलों की चादर बना के अपनी बहन के लिए फिर माँ नंदा आराम से उस नदी को पार कर गई। ये यात्रा उत्तराखंड के चमोली जिले में पूरे तरीके से होती है और इसमें पूरे उत्तराखंड के लोग प्रतिभाग करते हैं। 2000 के बाद से तो देश विदेश से भी लाखों संख्या में श्रद्धालु इस यात्रा में आ रहे हैं। नंदा देवी राजजात यात्रा जब सन 2000 में हुई तो उसके पश्चात ये यात्रा 2012 में होनी थी, पर 2012 में यात्रा हो नहीं पाई। इसके पीछे का कारण था कि जो चौसिंगिया खाडू मां नंदा की इस यात्रा को लीड जिसने करना था उसका जन्म ही नहीं हुआ। उसके पश्चात 2013 में जब उसका जन्म हुआ तो केदारनाथ में आपदा आ गई। अब पूरा उत्तराखंड केदारनाथ की आपदा से त्रस्त था। तो इस खराब माहौल में उत्तराखंड के वासी ये जश्न नहीं मनाना चाहते थे, क्योंकि हिमालयन कुंभ हमारे लिए सबसे बड़े त्योहारों में से एक है। सन 2000 के बाद से यात्रा में आने वाले यात्रियों की जो देश विदेश से आते हैं उसमें बहुत वृद्धि हुई है। 2014 में मुझे खुद ये सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मैं यात्रा पूरी कर सकूं और मैंने देखा लाखों की संख्या में लोग देश विदेश से यहाँ पर आ रहे थे। नौटी से शुरू होकर यात्रा नंद केसरी, लोहाजंग, वाण के बाद पहुंचती है बेदनी बुग्याल के सुंदर बुग्यालों में। ये एकमात्र जगह है जहां पर माता की डोली दो दिन विश्राम करती है। वेदनी बुग्याल, ये वही बुग्याल है जहां पर वेद व्यास जी को वेदों का ज्ञान अर्जित हुआ था। वेदनी बुग्याल के ठीक सामने एक पहाड़ है जिसे देवताओं का अनाज भंडार कहा जाता है। मान्यता है कि दो वानर उस पहाड़ से हर नंदा राजजात यात्रा में चावल के दाने प्रसाद के रूप में लेकर आते हैं और मां नंदा देवी की डोली को भोग चढ़ाते हैं। ये चमत्कार आप वहां पर अपनी आंखों से प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं। वेदनी कुंड या वेदनी बुग्याल जो एरिया है ये वही जगह है जहां पर मां भगवती ने महिषासुर नामक दैत्य का वध भी किया था। महिषासुर दैत्य वहां पर भैंस रूप में आया माता का पीछा करने, और वहां पर जब उसने भैंस रूप धर के जो बड़े बड़े गड्ढे किए थे, वो बहुत महान गड्ढे, ऐसा लग रहा है लैंडस्लाइड हो रखी है, वो आज भी आप वेदनी कुंड में प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं। इसके बाद यात्रा आगे बढ़ती है और पहुंचती है कलवा विनायक। कलवा विनायक विश्व में श्री गणेश का सबसे ऊंचाई पर स्थित मंदिर है, चौदह हजार फीट पर।
ये वही जगह है जहां पर प्रथम पूजनीय भगवान के लिए भगवान गणेश, भगवान कार्तिकेय और सभी देवताओं के बीच में रेस हुई थी। जब प्रथम पूजनीय भगवान के लिए देवता का चुनाव होना था तो सारे देवताओं ने बोला कि हमें बनना है, तो महादेव ने एक रेस रख दी कि जो भी सृष्टि की तीन परिक्रमा करके सबसे पहले यहाँ पे पहुंचेगा वो ही प्रथम पूजनीय भगवान बनेगा। सारे के सारे देवता रेस पूरी करने के लिए चले गए। देवराज इंद्र अपने ऐरावत में बैठ के चले गए, भगवान कार्तिकेय अपनी सवारी मोर में बैठ के निकल गए और भगवान गणेश वहीं पर रहे। भगवान कार्तिकेय जब अपने मोर पे बैठ के सारे संसार की तीन परिक्रमा सबसे जल्दी पूरी करके आए तो उन्हें नारद मुनि से एक समाचार प्राप्त हुआ कि प्रतियोगिता तो भगवान श्री गणेश जीत गए हैं। अरे भाई कैसे? क्योंकि भगवान श्री गणेश ने अपने वाहन मूषक राज पर बैठकर वहीं पर अपने माता पिता अर्थात शिव पार्वती की तीन परिक्रमा सबसे पहले पूरी कर दी। अब भगवान कार्तिकेय तो उस बात से रुष्ट होकर कार्तिक स्वामी क्रौंच पर्वत पर तपस्या करने चले गए। तो शिवजी ने गणेश भगवान से पूछा, मांगो तुम्हें क्या वर चाहिए? तो श्री गणेश ने शिवजी से मांगा कि मैं सदैव आपके चरणों में ही रहना चाहता हूँ। तो अगर आप कलवा विनायक को देखोगे तो वो एकदम त्रिशूल पर्वत और नंदा घुंघटी पर्वत की जड़ पर लगता है। कलवा विनायक स्वयं श्री गणेश, त्रिशूल स्वयं भगवान शिव और नंदा घुंघटी पर्वत स्वयं माता पार्वती के रूप में आपको वहां पे दर्शन देते हैं। इससे आगे फिर यात्रा बढ़ती है और पहुंचती है भगवा बासा। जब माता पार्वती शिवजी के साथ मायके से ससुराल जा रही थी तो भगवान शिव ने माता से कहा कि हे देवी, यहाँ से ऊपर का रास्ता बहुत ही कठिन है, इन जानवरों के लिए नहीं है, तो आप अपने व्याघ्र को, क्योंकि माता की सवारी तो व्याघ्र है, आप अपने व्याघ्र को यहीं पर छोड़ दीजिए। तो माता ने उस व्याघ्र को वहीं पर छोड़ दिया और उसके बाद उस जगह का नाम पड़ा भगवा बासा, अर्थात बाघ का बसेरा। थोड़ी ही दूर आगे चले तो माता ने भी शिवजी से बोला कि अगर ऐसा है तो आपके गले में जो ये वासुकी सांप लटका है इसे भी आप यहीं पे छोड़ दीजिए। तो वो सांप को भी जब वहीं पे छोड़ा तो उस जगह का नाम पड़ा छिड़िया नाग। अब इससे आगे बढ़ेंगे तो आप पहुंचेंगे रूपकुंड। रूपकुंड वही जगह है जहां पर स्केलेटन्स भी हैं, पर उससे पहले ये वही जगह है जहां पर माता ने अपना रूप देखा था। अब आज की डेट पर अगर आप देखते होंगे कि शादीशुदा महिला जब अपने ससुराल मायके से जाती है तो सच संवर के जाती है, पर यह प्रथा किसने शुरू की? ये प्रथा स्वयं माता पार्वती ने शुरू की। जब माता पार्वती कैलाश जाने वाली थी तो उससे पहले माता पार्वती ने भगवान शिव से बोला कि मुझे साज श्रृंगार करना है, मुझे अपना रूप देखना है। तो उस पहाड़ी पर भगवान शिव ने अपना त्रिशूल गाड़ा और वहां से उस शक्ति से एक कुंड की उत्पत्ति हुई जिसमें माता ने अपना चेहरा देखा, अपना साज श्रृंगार किया और आगे कैलाश की तरफ प्रस्थान किया। वही कुंड आज रूपकुंड है। इसके पश्चात जूरा गली पड़ता है, एक हाई अल्टीट्यूड पास है जो कि रूपकुंड वाली जो इस साइड बेदनी बुग्याल वाली वैली है और उस साइड शिला समुद्र वाली जो वैली है, उन दोनों को अलग करता है। ये मैंने आपको पहले ही बताया कि जूरा गली का नाम जूरा गली क्यों पड़ा है। इसके बाद हम नीचे उतरते हैं और पहुंचते हैं शिला समुद्र। शिला समुद्र वही जगह है जहां पर शिलाओं का समुद्र है। नाम से ही सजेस्ट हो रहा है, बहुत सारे बड़े बड़े पत्थर यहाँ पर हैं।
इसके बाद आखिरी पड़ाव पर यह यात्रा पहुंचती है जिसका नाम है होमकुंड। होमकुंड एक हाई अल्टीट्यूड ग्लेशियर लेक है और होमकुंड त्रिशूल और नंदा घुंगटी दोनों पर्वतों का बेस भी माना जाता है। रोंटी सैडल के पास ही ये कुंड है और यही जड़ है त्रिशूल और नंदा घुंगटी पर्वत का। यहाँ पर जाके यात्रा की समाप्ति होती है। इसके आगे जो चौसिंगिया खाडू है उसे आगे छोड़ दिया जाता है और मान्यता है कि चौसिंगिया खाडू कैलाश की तरफ प्रस्थान करता है। तो ये थी श्रीनंदा राजजात यात्रा जो कि हिमालयन कुंभ है उसकी कथा। ऐसे कुंभ के बारे में, ऐसे फेस्टिवल के बारे में और लोगों को भी बताइए और लोगों के साथ भी शेयर कीजिए और हमारे उत्तराखंड का ये फेस्टिवल सारी दुनिया को पता लग सके। मेरी ऐसी आपसे प्रार्थना है कि सब लोगों के साथ इसको शेयर कीजिए। रुके रुके रुके, अभी वीडियो खत्म नहीं हुआ, इसकी और भी कहानी है। इस नंदा राजजात यात्रा की और भी मिस्ट्रीज हैं, और भी कहानी है। रूपकुंड में उन नरकंकालों की, ह्यूमन स्केलेटन्स की कहानी, उस राजा की कहानी जिसने यहाँ पर नाचने वालियों को बुलाया था। ऐसी और भी कहानियां हैं जिसके लिए आपको पार्ट टू का इंतजार करना पड़ेगा। अगर ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना और कमेंट्स में एक और चीज बताओ बाबा लोग, अगली वीडियो अगली स्टोरी आप किस जगह की जानना चाहते हो। ऐसी मेहनत करके मैं और भी वीडियो बनाता रहूंगा। आपसे बस एक ही सहायता चाहिए कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी दबा दो ताकि जो अगली वीडियो आए आपको सबसे पहले पता लग जाए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय केदार।